एक बार एक बच्चे ने अपने पापा से पुझा पापा मेरी लाइफ की क्या विल्यू है तब ही पापा ने कहा अगर तुम सच में अपनी जिंदगी की कीमत समझना चाहते हो तो मैं तुम्हें एक पत्थर देता हूँ इस पत्थर को लेकर मार्केट में चले जाना और अगर को इसकी प्राइस पुझे तो कुछ मत कहना बस अपनी दो उंगली खड़ी कर देना वो लड़का मार्केट गया वो कुछ देर तो वहाँ एसे ही बेठा रहा लेकिन कुछ देर बाद ही एक बोड़ी और उसके पास आई और इस पत्थर का प्राइस मुझे लगी वो लड़का एक दम चुप रहा उसमें कुछ नहीं कहा और अपनी दो उंगली आप खड़ी करती तब ही वो बोड़ी और बोली 200 रुपे ठीक है इस पत्थर को मैं तुम से खड़ीट लोगी वो बच्चा एक दम से शोक दो गया क पत्थर के किमत 200 रुपे जो कि पत्थर जंडरी कहीं पर भी मिल जाते ही लेकिन उसका फ्राइस 200 रुपे वो तुरत अपने पापा के पास गया और बोला पापा मुझे मार्केट में बूरी वरत मिली थी और इस पत्थर के 200 रुपे देने के दियार थी पापा ने कहा इस आदमी की नजर उसके हाप में रखे पत्थर बर पड़ी और तभी उसने उस पत्थर का प्राइस पूझा वो बच्चा एक्दम चुप रहा और उसने अपनी दो उंगलियां करी करती तभी वो आदमी बोला 20,000 रुपे ठीक है मैं तुम्हें इस पत्थर के 20,000 रुपे दे प्राइस पूझे तुम्हें को तयार था तब उसके पापा ने कहा अब मैं तुम्हें आपनी जगह बेचने जा रहा हूं और अब तुम्हें जानाए कीमती पत्थरों की दुकान पर और अगर वहां पर भी कोई प्राइस पूझे तो कुश मत कहना बस अपनी दो मंगलिया खड़ी करते हैं वो लड़का चलती से कीमती पत्थरों की दुकान पर गया और उसने देखा कि एक बुड़ा आपनी था जो काउंटर के पीछे ख़ड़ा था जैसे ही उस बुड़े इंसान की नजर उस पत्थर पर पड़ी वह एक्टम शोक्ट हो गया वो काउंटर से भा और अपनी दो उगलियां खड़ी करती तभी उबुड़ा आदमी बोला कि इतने दो लाग रुपे ठीक है मैं इसके लिए तुम्हें दो लाग रुपे देने को तयार हूं प्लीस तुम्हें बत्थर मुझे दे दो उस लड़के को अपनी आपको पर विश्वास नहीं हो र इस पाप पर डिपेंड करती है कि आप अपने आपको कहा रखते हैं यह आपको डिसाइज करना है कि आपको 200 उपे का पथर बनना है या फिर 2 लाग रुपे का जिंदगे में कैसा रेसे लोग होते हैं जो आप सब बूत प्यार करते हैं उनके लिए आप सब खुच हैं और क करकह रुपे कि आपकोश कर अपको ठाब करते हैं जो आप सब शुचως है यह आपको चाह रखने को है चुच तो सब्सक्रों करते हैं यह आप अजаг करते हैं